हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। My name is Keshav Katoch. Himachal allied services की जब बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं इसकी तैयारी जो है वो हिमाचल प्रदेश में करते हैं और काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार है हिमाचल एलाइड सर्विसेज का भी। देखिए, आज इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, इसमें हम डिस्कस करेंगे कि हिमाचल एलाइड सर्विसेज में वो कौन-कौन सी Post है जो हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट जो है वो निकालती है। डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स जो होते हैं वो अपनी वैकेंसीज जो है वो डिपार्टमेंट को देते हैं, अपने जो H P E P S C को जो है वो देते हैं और उसके बाद जो है सरकार की अनुमति से जो है वो इसकी जो है वो क्या होते हैं आपका पेपर जो है वो होता है। हालांकि लास्ट पेपर जो है वो आपका 2019 में हुआ था और उसके बाद 2020 में जो है वो आपका क्या हुआ था, that is your mains examination हुआ था। पेपर के बारे में ऑलरेडी मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, बट आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे जिसके बारे में मोस्टली बच्चे को ये जो एक क्रेज रहता है या फिर जानने की इच्छा रहती है कि वो कौन सी Post हैं जो जनरली आपके एग्जामिनेशन में आती हैं। आज तो इस छोटी सी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन-कौन सी Post होती है जो कि आपकी HP Allied Services में आती है, कौन सी आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल Post होती है और कौन सी आपकी रेगुलर Post जो है वो इसमें होती है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि कौन-कौन सी आपकी Post जो है वो इसके अंडर जो है वो आपकी आती है। अगर मैं हिमाचल एलाइड सर्विसेज की बात करूं तो इसमें कई सारी Post आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले अगर हम Post बोले तो आपको दिखती है इंस्पेक्टर ऑडिट या कोऑपरेटिव सोसाइटीज में। सो, जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज होती हैं आपके आसपास, उन सभी कोऑपरेटिव सोसाइटीज में जहां पे भी आपकी पोस्टिंग होगी वहां का ऑडिट करने का आपका जो है काम होता है। ये एक तरीके की फील्ड जॉब जो है वो आप कह सकते हो। इसमें कई सारी आपको जॉब जो है वो फील्ड जॉब जरूर देखने को मिलेगी, जिसमें फील्ड में जाके आपको अपने काम को जो है वो अंजाम देना होगा। तो इसमें इंस्पेक्टर इन कोऑपरेटिव सोसाइटीज, मैं थोड़ा बहुत आपको इसके बारे में बताऊंगा, इन डिटेल तो नहीं मैं आपको बताऊंगा, तभी वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, हर किसी के काम के बारे में पूरा डिटेल में जानेंगे। एक्सटेंशन ऑफिसर, यहाँ पे इंडस्ट्रीज की जो है वो बात की जा रही है और खासकर यहाँ पे उन इलाकों की बात की जा रही है जहाँ पे आपके माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस जहाँ पे आपकी इंडस्ट्रीज होती है। जैसे कि हम बड़ा एक कोई इंडस्ट्रियल एरिया देखते हैं हिमाचल प्रदेश में, जैसे बद्दी है, तो वहां की जगह जहां पे आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन को जहां पे बढ़ावा देना है, लघु उद्योग को जहां पे बढ़ावा देना है, हिमाचल में आप सभी को पता है माइक्रो स्मॉल इंडस्ट्रीज जो है वो जैसे सोलन हो गया आपका, हिमाचल कांगड़ा वाला कंदरोड़ी वाला रीजन आपका हो गया, तो यहाँ पे आपको जो है एक का आपकी जो पोस्टिंग जो करवाई जाती है तो वहां पे लोगों जो इंडस्ट्रियलाइजेशन होती है उनको उनके हक की बात, जो छोटे-छोटे उद्योग होते हैं उनको उनके हक की बात, सरकार की कई योजनाएं होती हैं उनके तक वो फैसिलिटी को पहुंचाना, ये आपका काम होता है। उसके बाद पंचायत इंस्पेक्टर की बात करें तो इसका मेन काम क्या है कि हमारी जितनी भी पंचायत है जहां पे भी आपकी पोस्टिंग होगी तो उन सभी पंचायत में आपका काम क्या है कि ये देखना कि पंचायत का जो कार्यकारिणी है, जो आपका काम है वो सही तरीके से चल रहा हो, कोई करप्शन ना हो रही हो और उस काम काज में क्या सुधार किया जा सकता है वो, और जो उनकी फैसिलिटीज जो है वो सरकार की तरफ से जो है वो उन तक पहुंचाना, ये सारा काम आपका पंचायत इंस्पेक्टर का होगा। उसके बाद तहसील वेलफेयर ऑफिसर, देखिए ये जनरली जो है अलग से भी इसका पेपर होता है और कभी-कभी एलाइड सर्विसेज में भी इसकी Post डाली जाती है। ये जितनी भी Post आप देख रहे हो, कभी-कभार ऐसा होता है ये सारी Post नहीं आती हैं, ये कभी-कभार कुछ Post आती हैं कुछ आपकी नहीं आएंगी, अकॉर्डिंग टू the department जो देगा।
ठीक है। सो तहसील वेलफेयर ऑफिसर जनरली क्या होता है, आपके अप-, अपनी तहसील, जो भी तहसील आपको दी जाएगी उसमें जहाँ पे भी खासकर जो आपकी माइनॉरिटी वर्ग एस सी एस टी जो है उनके हक की बात और उनसे रिलेटेड जो फैसिलिटीज जो है उनको प्रोवाइड करना है, उनका काम जो है यहाँ पे तहसील वेलफेयर ऑफिसर का होता है। एक्साइज एंड टैक्सेशन इंस्पेक्टर, जिसके लिए सबसे ज्यादा जो है इस पेपर में आपको देखने को मिलेगा, जो लड़ाई चलती है कि यहाँ जो टॉपर्स होते हैं आपके वो ये पोस्ट लेते हैं, क्योंकि ये एक पोस्ट है जो को आपको रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलेगी। बाकी सारी पोस्ट आपको जो है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे देखने को मिलेगी। आपके परफॉर्मेंस के बेस में आपको तीन साल बाद, जैसे अभी तीन साल है तो तीन साल के बाद आपको जो है वो पक्के किया जा सकता है। परफॉर्मेंस के बेस पे भी यहाँ पे आपको जो है वो आपकी प्रमोशन जो है वो की जाती है, वरना आपको फिक्स सैलरी जो है वो आपको दी जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे एक्साइज एंड टैक्सेशन, जैसे आप एसएससी सीजीएल का पेपर क्लियर करते हो सेंटर में तो आप एक्साइज और टैक्सेशन ऑफिसर बनते हो, आप है ना इनकम टैक्स ऑफिसर बनते हो। उसी तरीके से हिमाचल प्रदेश के अंदर भी आपको अगर ईटीआई लगना है तो आप एलाइड सर्विसेज का पेपर क्लियर करके ही जा सकते हैं, जिसमें टैक्सेशन और एक्साइज से रिलेटेड सारा काम आपका जो है वो संभालना पड़ता है। और ये भी एक प्रकार की आपको आ, मैं कहूँ कि आपको एक फील्ड जॉब जो है वो आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद इलेक्शन कानूनगो की बात करते हैं तो ये पोस्ट जो है वो अभी देखो आपको एक सर्कुलेशन भी मिला होगा आरटीआई के थ्रू जो है कितनी पोस्टें जो है इनमें से कौन कौन सी जो है वो सर जो डिपार्टमेंट्स है उनमें खाली है। तो बात करें इलेक्शन कानूनगो की तो जितने भी आपका एरिया जहां पे भी आप होंगे वहां पे आपके छोटे जितने भी इलेक्शंस होते हैं, चाहे वो पंचायत के इलेक्शंस होते हैं या फिर आपके विधानसभा के इलेक्शंस होते हैं या फिर आपके जो आपके लोकसभा के इलेक्शंस होते हैं, इन सब में आपका काम जो है वो आपको दिया जाता है और आपको अपने सीनियर्स के साथ जो है मिलकर ये काम करना होता है और उनको रिपोर्ट भी करनी होती है। इंस्पेक्टर ग्रेड वन जो एफसीएच आपके फूड एंड सिविल सप्लाईज और कंज्यूमर अफेयर्स में जो होता है, ये भी आपका एक काम जो है वो आपका फूड एंड सिविल सप्लाईज में मिलता है और कंज्यूमर अफेयर्स, या फिर आप जैसे मैं नॉर्मल तौर पे बताऊं कि जब आपकी राशन की दुकान होती है वहाँ पे सस्ते रोड पे बीपीएल फैमिलीज के लिए जो है वो फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई है, उनको फ्री राशन देना है, किस सिंगल अगर बेटी है तो उनको क्या एक राशन जो है वो देना है, हैंडीकैप जो है घर पे अगर तो उनको क्या राशन देना है, फ्री राशन देना है या सस्ते दाम पे देना है, उन सब का जो दारमोदार होता है उसको संभालने का वो इन्हीं का इंस्पेक्टर्स का जो है वो होता है, ये देख रेख जो है वो उसकी करते हैं। तो ये कुछ पोस्ट जो है वो आपको देखने को मिल रही हैं जो कि आपकी एलाइड सर्विसेज के अंडर आती है, जिसमें से रेगुलर पोस्ट जो है वो आपको कौन सी देखने को मिलेगी, that is your excise ETI की पोस्ट जो है वो आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी और टॉप आपको जो है रैंकर्स जो होते हैं उन्हीं को इसमें सेलेक्ट किया जाता है। अब अगर देख लें पिछले साल जो पोस्ट जो आपको देखने को मिली थी, जैसे आपको यहाँ पे ऑडिट एंड कोऑपरेटिव सोसाइटी की पोस्ट देखने को मिली थी, इलेक्शन कानूनगो की पोस्ट देखने को मिली थी, एक्सटेंशन ऑफिसर की और पंचायती इंस्पेक्टर, और यहाँ पे आप सैलरी भी देख सकते हैं, फिक्स्ड कॉन्ट्रेक्चुअल अमाउंट इनका थर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड है, ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सिक्सटी है, थर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड है। तो कम, थोड़ी सी कम सैलरी जो है इलेक्शन कानूनगो की, बाकी सबकी जो है वो थर्टीन थाउजेंड जो है वो आपकी नाइन हंड्रेड रुपीज जो है वो आपकी मिलेगी। बट अगर आप एक्साइज ईटीआई लगते हैं तो आपकी सैलरी जो है वो आपकी ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू दिस. यहाँ पे आपको फोर्टी थाउजेंड से अबव होता है आपकी सैलरी जो आपको मिलती है।
ठीक है, तो ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कि कौन-कौन सी Post होती है। हमारा एचपी पुलिस कांस्टेबल का भी बैच जो है वो लॉन्च होने वाला है 14 सितंबर से, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं Nimbus career app को डाउनलोड करके। और इसके साथ साथ हमारा HP Patwari का बैच जो 11 सितंबर से लॉन्च है, तो वन वीक तक हम इसमें अभी भी जो है एडमिशंस कर रहे हैं। तो जो बच्चा भी इसको बाय करना चाहता है Nimbus career app पे ऐप को डाउनलोड करके डायरेक्टली भी ले सकते हैं। बैच 4 है ये, ठीक है, और या फिर 7814846248 पे भी कॉल कर सकते हैं। तो जो भी बच्चे इन सब कोर्सेज में वो बाय करना चाहते हैं वो हमें कॉल भी कर सकते हैं। तो ये एक छोटी सी वीडियो आप सभी के लिए थी HP Allied की डिफरेंट Post जो जिसमें आप अप्लाई करते हैं। काफ़ी बच्चों को मेरे को लगा कि कुछ बच्चों को नहीं पता होता तो उनको ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुँचाए। I hope आपको वीडियो जो है वो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you very much, all the best.